ओम नमः शिवाय दर्शकों, कैसे हैं आप सब? आशा करता हूँ, उम्मीद करता हूँ कि भगवान शिव की दया से आप लोग भी अच्छे होंगे। दोस्तों, आज हम आपको बताएंगे कि घर के मंदिर में वो कौन सी चार मूर्तियां हैं जो बिल्कुल नहीं रखनी चाहिए। इससे आती है धन हानि और गृह कलेश होता है। तो चलिए अब शुरू करते हैं। वीडियो को शुरू करने से पहले यदि आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो मित्रों मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए शुरू करते हैं। हमेशा याद रखें एक नियम, ये नियम एक बताने जा रहा हूँ जो हमेशा आप याद रखें। घर के मंदिर में गंदगी नहीं फैलनी चाहिए, यहाँ धूल मिट्टी न बनने दें। इसके साथ ही मंदिर में आवश्यक रोशनी हो, मंदिर में अंधेरा होना शुभ नहीं माना जाता है। मंदिर में खंडित मूर्ति भी नहीं होनी चाहिए, किंतु मूर्तियों के संदर्भ में एक और बात है जिसका आपको ख्याल रखना होगा, और यह वह कि मंदिर में कुछ खास प्रकार की मूर्तियां नहीं होनी चाहिए। चलिए शुरू करते हैं। भगवान शिव का अवतार माने गए भैरव देव की मूर्ति घर में नहीं लानी चाहिए और इसे लाकर मंदिर में तो कभी भी स्थापित ना करें। ऐसे तो ये भगवान शिव का ही अवतार माने जाते हैं, लेकिन भैरव देव तंत्र विद्या के देवता हैं और इनकी उपासना घर के भीतर ना होकर बाहर ही होनी चाहिए। दूसरा है, आपके कोई बार नटराज की मूर्ति देखी होगी, यह देखने में बेहद आकर्षक लगती है, लेकिन इसे घर में रखने की भूल ना करें। नटराज भगवान शिव का रौद्र रूप है, यानी क्रोधित अवस्था, और ऐसी मूर्ति घर में लाने से अशांति फैलती है। सूर्यपुत्र शनिदेव की मूर्ति को भी घर के मंदिर में नहीं रखना चाहिए। हाँ दोस्तों, सूर्यपुत्र शनिदेव की मूर्ति को भी घर में नहीं रखना चाहिए। अगर आप इनकी पूजा करते हैं तो घर के बाहर किसी मंदिर में ही करें, इनकी मूर्ति घर में न लाएं। शनिदेव की तरह ही राहु केतु की मूर्ति भी घर में नहीं लानी चाहिए। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार शनि, राहु एवं केतु तीनों ही पापी ग्रह हैं। इनकी पूजा अर्चना करने और इन्हें प्रसन्न करने से जीवन के कष्ट अवश्य कम होते हैं, लेकिन इनकी मूर्ति घर में लाने से हम इनसे जुड़ी ऊर्जा को भी घर में ले आते हैं। चलिए दोस्तों, कैसी लगी वीडियो? यदि अच्छी लगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए ओम नमः शिवाय।